Hello all, welcome to Magnet Brains, मैरी आचोहन, आपकी दोस्त और होस्त for Social Science, आज आपके लिए लेकर आई हूँ Most Important Questions of the Chapter Globalization and the Indian Economy हर एक्जाम पर के पहले हम गुजरुवत होती है most important question कि हम को ऐसा लगता है कोई आजाए, कह दे कि अरे ये question आने वाले है तो ऐसा नहीं है कि ये CBSE ने बोला है कि ये question आने वाले है, but by experience और by seeing previous year videos, we can see previous year question papers, we can mostly predict कि हाँ ये chapter अगर है तो इन में से ये वाले question हमको नहीं छोडने चाहिए, इनकी practice तो हमें करी लेनी चाहिए, आएंगे तो हो सकता है इन में से आजाए है ना, तो आप इनके उपर rely कर सकते हैं और इनकी practice जरूर से कर लेना, mostly हमने almost सभी cover किया हुआ है, तो हमको छोडना नहीं है तो स्क्रीन शॉट लेके चलते फिर से वीडियो मत देखना, कोशिश करना कि इनको लिख लो साथ साथ में clear, पहले question की बात कर लेते हैं, तीन तरीके से question पूछे जाएंगे हमको exam में very short, short or long answer type question, है ना, difference between जो है, उनके अलग से videos आपको मिल रहे हैं particular difference between 5-5-6 minute के, तो उनको भी आप देख लेना, case-based question के उपर आपके प्लिए एक single question, मतलब single video आजाएगा, पूरे social science का, तो वो भी आप access कर लेना, उसमें हम पूरा total cover कर लेंगे, map work वागेरा, तो हमारा हो ही गया है, तो कोई दिक्कत है नहीं, ठीक, पहले question की बात कर लेते हैं, what do you mean by, ऐसे आ सकता है, globalization आ सकता है, MNCs आ सकते है, investment आ सकता है, है ना, आप से liberalization पूछा जा सकता है, world trade organization पूछा जा सकता है, ठीक है, तो हमको क्या करना है, ऐसे एक साथ नहीं पूछेंगे, ठीक है, यह हो सकता है कि ऐसे दो definition पूछ ले, हैना, यह define करके दो, ऐसे दे दे, तो दो number की हो जाए, very short में, या फिर ऐसे single पूछ ले, कुछ भी पू connection और integration between countries, जब countries बहुत rapidly एक दूसरे से जुडने लगती है, interconnect होने लगती है, integrate होने लगती है, इसी को क्या कहते है, globalization कहते है, तीन word most important is definition में, सबसे पहला तो rapid, rapid है ना, कि तेजी से interconnection होना, दूसरा important word क्या है, integration and interconnection है ना, between countries, तो यह क्या है, globalization, globalization, MNCs के अगर हम बात करें, MNCs क्या होती है, तो MNC एक company है, जो कि control करती है, production को और production को own भी करती है, in more than one nation, एक nation से ज्यादा, है ना, तो यहाँ पर most important words क्या है, एक तो production, है ना, production को own और control करना, in more than one nation, क्या है, more than one nation, एक nation से ज्यादा, MNCs set up offices and factories for production in regions where they get cheap labor and other resources, है ना, तो कुल मिला के, MNCs का मतलब क्या होता है, इसी company, जो कि production को control करी है, और क्या करी है, है, own करी है, तो बहुत सारी companies करती है, own और control, MNC में क्या अंतर है, तो यह एक से ज्यादा nation में करती है, मतलब सिफ एक nation में ने, एक से ज्यादा nation में, अलग-अलग countries में production को own और control करती है, इसी को क्या कहते है, MNC कहते है, यह वहाँ पे अपने offices और factory set up करती है, जहाँ पे उनको आसानी से सस्ता labor, है ना, सस्ता, जो है raw material और दूसरे resources मिल जाए, ताकि वो ज्यादा-ज्यादा profit कमा पाए, क्लियर है, उसके बाद में हम देख लेते हैं, investment क्या होता है, तो money जो की spend की जाती है, assets को buy करने के लिए, यानि की ऐसी चीज़ों को buy करने के लिए, जो की profitable हो, जैसे की land, building, machine, equipment, यह सब क्या कहलाता है, investment कहलाता है, basically investment जो होता है, वो आपको आने वाले समय में जो चीज़े profit earn करके दे, वही समान क्या कहलाता है, investment कहलाता है, building है, building को बेचोगे, बाद में आने वाले समय में कीमत बढ़ जाएगी, ज्यादा पैसा मिलेगा, machine खरीदना, अगर आपकी factory है, अगर आप machines खरीद रहे हो, तो आपके लिए investment है, क्योंकि उससे आपका production faster होगा, बहुत सा security definitions है, जैसे कि liberalization हो गया, तो liberalization का मतलब क्या होता है, barriers और restrictions को remove करना, जो की government ने लगाए हुए है, जो restrictions और barriers government ने लगाए हुए है, उनको remove करने का मतलब क्या होता है, liberalization होता है, liberalization जब होने लगता है, यानि कि जब government के लगाए हुए restrictions हट जाते हैं, तब आसानी से business चलने लगते हैं है ना आसानी से businessman जो है वो अपने decision ले सकते हैं कि क्या उनको export करना है क्या import करना है है ना तो यह point आप लिख सकते हो in liberalization World trade organization क्या होता है तो world trade organization एक ऐसा organization है जो की aim करता है यानि कि जिसका motive होता है कि जादा सा जादा trade क्या हो जाए liberalize हो जाए यानि कि free हो जाए liberalize मतलब free हो ना ठीक है liberalize हो जाए मतलब free हो जाए जादा जादा international trade liberalize हो जाए establishes rules regarding international trade and sees that these rules are followed ठीक है तो world trade organization basically क्या करता है it is an organization that tries to liberalize completely liberalize the international trade मतलब countries to country जो trade हो रहा है उसको एकदम free करना यानि कि कोई tax barriers ना हो को import duties ना हो है ना यह चाहता है world trade organization ताकि सारी कंट्री क्या हो prosper हो और एक दूसरे का market share कर सके ठीक है यह rules बनाता है और यह भी देखता है कि कि दूसरी countries and rules को follow कर रही है कि नहीं घरी है clear समझ में आया कि नहीं तो यह हमारी चोटी चोटी definitions हो गई फिर अगर पूछ लिया जाए कि कौन से साल में government ने इंडिया में international trade पे और investment पे foreign trade पे और investment पे barrier हटाया था तो that is the year 1991 है ना तो आ सकता है एसे चोटा मोटा कुछ करके या कहीं पर 1991 लिखने में आ गया liberalization के उपर तो आपको 1991 यह याद होना चाहिए people have been benefited through globalization what do you think है ना लो globalization से काफी साथ benefit हुए है लोगों को फाइदा हुआ है क्या आपको क्या लगता है तो देखो ऐसा है कि लोगों को दो aspect है इसके है ना जिनके पास में skill थी जिनके पास में education था जिनके पास में अच्छे opportunities थी उनको इससे जो है वो काफी सदा benefit हुआ लेकिन जिन लोगों के पास में पैसा नहीं था जो गरीब थे जिन लोगो प्रॉब्लम थी जिन ने शुरू-शुरू में अपना काम सारा कुछ सेट अप किया था है ना और मतलब जिन लोगों के पास में कुल मिला के कह सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग है जिनको globalization से मदद नहीं मिलिया है ना तो हम या पर लिख सकते हैं there are evidences which indicates that not everyone has benefit from globalization people with education skill wealth have made the best use of new opportunities on the other hand there are many people who have not shared the benefits clear और आप लिख सकते हो name and important barrier on foreign trade why is tax on import known as trade barrier तो एक important barrier जो की किस पे लगाया जाता है foreign trade पे लगाया जाता है उसका आपको नाम देना है तो foreign trade पे किस तरीके से barrier लगाया जाता है मतलब रुकावट डाली जाती है तो tax लगा के डाली जाती है ठीक है तो tax on import is an important barrier for foreign trade ठीक यह इसको why is tax on import known as trade barrier इसको trade barrier क्यों कहा जाता है क्योंकि tax क्या करता है tax on import is known as trade barrier because it increases the prices of imported commodities आपने देखा है आपने देखा है कि जब भी आपके आपके हां पर कोई भी imported समान आता है है तो कई बार वो सस्ता रहता है कई बार बहुत महंगा रहता है तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है barrier कहा जाता है यह एक रुकावट है क्योंकि महंगा हो जाएगा तो लोग कम खरीदेंगे तो रुकावट आएगी उसको बेशने में ठीक है तो ऐसा किया जाता है इसलिए उनके ओपर टेक्स लगा दिते हैं कि उनकी कीमत बढ़ जाया यह लोग हमारे यहां का समान अच्छे से खरीदें समझ में आया कि नहीं ठीक है इसलिए इसको barrier भी कहा जाता है what do you understand by term foreign direct investment foreign direct investment से आप क्या समझते हो तो investment जो की MNC के दवारा किया जाता है that is foreign investment and कोई भी investment जो की यह वो investment होता है जो की profit earn करने के लिए किया जाता है ज्यादा साथ profit earn करने के लिए किया जाता है बस इसी को क्या कहते है foreign direct investment या foreign investment clear ठीक है तो बहुत ही simple simple से है very short answer type question तो why do MNC set up offices and factories in those regions where they get cheap labor and other resources जो MNCs होती है वो ऐसी जगह पर ही क्यों अपने offices set up करती है जहां पर उनको सस्ता labor है ना और दूसरे resources सस्ते में मिल जाते हैं क्यों करती है वो तो ऐसा इसलिए करती है ताकि वो क्या कर सके जादा सजादा profit कमा सके और cost of production भी लो रहे ठीक है जैसे MNCs है MNCs को क्या करना होता है उनको production बनाना होता है ठीक है अब production जब बनेगा बिकेगा सब कुछ है तो MNCs के पास में पैसा पर्सनल पैसा कब बनेगा की लेबर को दे दिया प्रोडक्शन का कॉस्ट निकल लिया अब इन टोटल जो बच रहा है वह MNC का profit है है ना तो अगर सस्ते में labor मिल गया तो यहां से पैसा बच जाएगा सस्ते में raw material मिल गया तो यहां से पैसा बच जाएगा सस्ते में transportation हो गया तो यहां से पैसा बच जाएगा जब पैसा बचेगा तो ज़्यादा पैसा बचेगा, कुल मिलागे, है ना तो ज़्यादा profit होगा इसले MNCs क्या करती है, ऐसी जगे पर अपना office setup करती है, जहाँ पर उनको cheap labor और दूसरे resources सस्ते में मिल जाए ताकि उनका production cost भी कम हो, सस्ते में समान बन जाए और साधी साथ में profit भी ज्यादा बने तो ये दो point आप इसके अंदर ले सकते हो short answer के हम बात कर लेते हैं, तीन advantages हमको बताने है globalization के explain any three advantages of globalization, globalization के क्या तीन advantages है सबसे पहला तो globalization की मदद से quality improve हुई है of product, improved quality product कि पहले क्या होता था जब globalization नहीं था, एक ही country में समान बनता था और एक ही country में बिखता था तो लोगों का कोई competition नहीं था, बना रहे थे बेच रहे थे उनको था कि लोग क्या खरीदना तो यही पड़ेगा क्योंकि market में तो फिर दोनो product है, सामने वाला बंदा खरीदने वाला है थोड़ी देखेगा कि कौन सी country का क्या समान है वह तो यह दिखेगा कम कीमत में अच्छी क्वॉलिटी का समान मिल रहा है, पर अगर आपका समान कम कीमत में अच्छी क्वॉलिट्य का मिल रहा है तो आपका लेगा Stephen ने तो दूसरी country का लेगा तो दूसरी WOR programmation को फायदा होगा यहा पर फायदा नहीं होगा समझ में आई ना बात, तो improved quality product, why globalization has resulted in greater competition among producers and has been of advantage to consumers, particularly the well-off section, well-off section को काफी से फायदा हुआ है, है ना, जिनकी वास में पैसा है, तो अच्छे से, अच्छी quality का product खरीद पा रहे है, कि rich people now enjoy improved quality and lower prices for several products, जो rich people है, पैसे वाले लोग है, वो बहुत सारे product में उनको बहुत सारी अलग-अलग qualities मिलने लगी है, collaboration with local companies, local companies के साथ में हाथ मिला पाते हैं, है ना, उनके साथ में collaborate कर पाते हैं, ठीके, local companies get money for additional investment, like buying new machines for faster production, जो MNCs आई, globalization हुआ, दूसरी companies यह आई, तो यहां की local companies से क्या करे हाथ मिलाई, अब local company के पास में मालो पैसा नहीं था, नहीं machine खरीदने के लिए, लेकिन अब जब MNC से हाथ मिला ले, MNC के पास में तो लमसम पैसा है, और MNC तो चाहती है, और production बढ़े, तो local companies को क्या देगी, पैसा देगी, खरी तो machine, लाओ समान, बढ़ाओ production, ठीक है है, तो local companies को भी फादा, साधी साथ में नहीं technology भी improve होती है, अपने आपे कोई से समान बनाने के लिए, यह technology en用हरे है, दूसरी country में वही समान बनाने के लिए, तूसरी technology use हो और हिकला हैे, हम को पता नहीं हम मेहनत किये जा रहे हैं, किये जा रे हैं, अब जो दूसरी country से company तो वो क्या करें कि अपने साथ में अपनी टेक्नोलोजी भी लेखाएगी तो हमको बता चलेगा अच्छा ऐसे भी तो किया जा सकता है ऐसे भी तो इंपरूब हो सकता है तो ऐसे नई टेक्नोलोजी भी इंट्रोड्यूस होती है Companies might bring with them the latest technology for production तो ये क्या हो गए? advantages of globalization हो गए समझ में आ गया ऐसे subheadings जरूर लिखना जब भी आप answer लिखो that will be more easy for you also to write and examiner also to check ठीक है? जब examiner check करेगा तो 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 direct-direct मिल जाएगा अच्छा ये point है, ये point है, ये point है खुश, आपने जितनी आसानी रखी अपने answer में examiner को check करने के लिए उतने अच्छे question मिलेंगे आप जितना गुमाओगे जितना एक ही एक चीज रिपीट करोगे जितनी गंधी handwriting लिखोगे तो examiner परिशान होगा अपने number नहीं देखा आप कोशिश करो कि उसको ना बिल्कुल फटा फट से आपकी चेक हो जाए है ना, मतलब अच्छे से ऐसा भी फटा फट से तो क्या फिर खाली रख दो चेक हो जाए ऐसा नहीं करना है फटा फट से चेक हो जाए, मतलब सारे answers एक दम clear cut हाँ ये, हाँ ये, हाँ ये, हाँ, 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 done ऐसा तो खुश हो कि आपको अच्छे number देगा अपने को examiner को खुश करना है एकोल मिला के What is a trade barrier? Why did the Indian government put up trade barriers after independence? Trade barrier क्या होता है? और Indian government ने trade barrier क्यों लगाया था independence के बाद में हमको explain करना है तो trade barrier मतलब trade होता है ना countries के बीच में उस पर barrier लगा देना या नी restriction लगा देना अब restriction कैसे लगा सकते हैं? कि सामने वाली country से जो समान आ रहा है अपनी country पे उसके उपर tax लगा दो है ना? उसके उपर import duties लगा दो custom duties लगा दो ये सब क्या होते हैं? अब्र मतलब उसको क्या करना पड़ रहा है? खर्चा करना पड़ रहा है ठीक है अपनी country में समान बेचने के लिए तो फिर वो सोचेगा बेचना एक नहीं बेचना है यहां पर तो आप बोलो के माम महिं यह तो गलत बात है जैसे कंट्री इंडिपेंडेंट हुई है, यानि कि अभी लोग कमजोर है, अभी लोगोंने दुनिया नहीं देखी, अभी लोग शुरुवात करेंगे अपने सारे काम को सेट अप करने में, अब ऐसे में ही अगर दूसरी कंट्री के समान अपने आ पे बिखने लगेंगे, है और फिर हमारी country प्रोस्पर भी नहीं कर पाईगी, समझ रहो कि नहीं ऐसे में क्या करते हैं कि भारवाल से समान आ रहा है, इंडिपेंडेंस के बाद में भारवाल से समान आ रहा है, उसके उपर क्या कर देते हैं टैक्स लगा देते हैं, इंपोर्ड ड्यूटी लगा देते हैं, तकि वह महेंगे में आए, country में अब जब country में वही समान महेंगे में आएगा, तो लोग हमारे यहां का समान खरी देंगे रैजर देन खरीदने और दूसरी country, लोगों नहीं समझ होती कौन सा किस country का समान है, इंडिपेंडेंस के बाद में हम ही क्या समझ थी, हमको यह था कि सस्ते में कौन सा समान मिल रहा है, ठीक है, तो सस्ते में हमारे का मिलेगा, तो हमारे का खरीदेंगे, सस्ते में उनका मिल यानि कि टैक्स लगा देते हैं उनके समानों के उपर ताकि वह भेंगे में कंट्री में भीके है ना हमारे कंट्री के लोग हमारे ही आ का समान खरीदे और फिर हमारे जो प्रोड्यूसर यह बुरस्पर हो जाए ठीक है अभी यह शुरुवाती दौर में किया जाता है ठीक है एक टाइम के बाद में अगर प्रोड्यूसर अच्छे हो गए अपने आके और अच्छा कमाने लगे तो फिर यह ट्रेड वैरियर हटा देना चीए ठीक है अब क्यों हटा देना चीए अब इसले हटा देना चीए क्योंकि इससे उनको पता चलेगा कि भार की कंट्री के समान कि क्वालिटी कैसी है है ना कॉंपेटिशन जब होगा दोनों के बीच में तो फिर वह और अच्छी क्वालिटी का समान बना पाएंगे समझ में आई बात तो हमको यहां पर क्या पताना है हम इत्ते एक्स्प्लेंड करना है कि ट्रेड वैरियर क्या होता है और इसलिए लगाया था विकर्स है ना विकर्स दो पॉइंट लिग दो ताकि डॉमेस्टिक प्रडूसर्स को फॉरेंड कॉंपेटिशन से प्रोटेक्ट कर सके बचाके रखे और इस समय पर जो इंपोर्ट होता है वह लोकल कंपनीज को आगे बढ़ने में अलाव नहीं करने अगर इंपोर्ट आता तो फिर वो लोकल कंपनीज आगे नहीं बढ़ पाती लोकल कंपनी मतलब हमारे हां की कंपनीज आगे नहीं बढ़ पाती इंडिया अलाव इंपोर्ट्स ऑफ ओंडी एसेंशल आइटम सच इस मशीनरी फर्टिलाइजर पेट्रोलियम को अलाव किया का अमरे कंपनीज मतलब अने देनी के लिए विडाउ ट्रेट-रियर लिए बाकी सब कियो पर देघ्ए लगा जैए थाकि हमारे कंत्री केір प्रद्यूसर क्रॉसर प्रसपरहूर। असा नोइक्टल.म लोकल कंपनी न मतलब हमारे लोकालीटी की इंडिया क्या नाए इंडिय Chinese toys explain three points अगर चाइनीज ऐसी अक्कल हमको ना चाइनीज टॉइस पर नहीं है हमने इंडिपेंडेंडेंस के बाद में तो समान पर सब टैक्स लगा दिये लेकिन चाइनीज टॉइस पर हमने टैक्स नहीं लगा रहा है अब जब टैनीज टॉइस पर टैक्स नहीं लगा तो खू सबसे पहला कम चाइनीज टॉइस इंडियन मार्केट में आते क्योंकि उनको टैक्स देना पड़ता तो साइसी बाते गिंती कम हो जाती दूसरा अगर आते भी तो उनकी उनके उपर टैक्स लगके आता तो महंगे हो जाते ठीक है तीसरा इंडियन टॉइमेकर्स के लिए का आती साथ में इंडियन बायर्स के पास में भी कम चॉइस होती मार्केट में तो फिर वो जो है मार्केट में आंड टॉइस विल बिकम मोर एक्सपेंसिव इन बायर्स वूट है तो इसलिए थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा भी दिमांग में रख लोगे तो कोई प्रॉब्लम न होगी ठीक है explain the condition that determines MNC setting up production in other countries ऐसी conditions बताईे जिसके बेसिस पे या फिर जिसके हां जिसके बेसेस पर MNC क्या करती है अपना office या फिर अपना production बुसरी country में set up करती तो बहुत सारी countries होती है, पर वो कहां पर अपना production set up करती है, क्या सोच के set up करती है, यह condition हमको बतानी है, है ना, तो सबसे पहला तो cheap labor है, ठीक है, क्या है, cheap labor है, MNC set up office and factories for production in regions where they get cheap labor and other resources, example, countries like China, Bangladesh and India, they also provide advantage for cheap manufacturing location, ठीक, दूसरा close by market, ठीक है, close by market क्यों, क्योंकि transportation cost कम लगता है अगर market से काफी दूरी है, तो फिर आपको समान पहुचाने में बहुत पैसा लगाना पड़ेगा, ठीक है, अगर market से pass में है, तो फिर कम पैसा लगेगा, profit बच जाएगा, MNCs also need close by market for their manufacturing goods, जैसे कि Mexico, Eastern Europe, यह काफी जादा useful है for their closeness to market, ठीक है, इसके अलावा, MNCs को skilled engineers की भी जरुरत पढ़ती है, ठीक है, IT personals की भी जरुरत पढ़ती है, English speaking youth की भी जरुरत पढ़ती है, जो कि उनको अच्छी customer care services provide कर सके, इंडिया इसमें top choices रहती है, जैसे आपने production unit setup करिया, सब कुछ कर रहा है, अब लोगों ने समान खरीदा, उनको दिक्कत आ रही है, तो call करने के लिए उनको ऐसे लोग चाहेंगे, जो कि अच्छी English बोलते हैं, English क्यों बोलते हैं, क्योंकि English ऐसी language है, जो कि सभी हर country में बोली जाती है, हैनो तो आप जादा लोगों से communicate कर पाते हो, साथ ही साथ में अच्छी engineers, skill engineers, और IT personals की भी जरुरत होती है, तो ऐसी जगे पर क्य होगे तो बहुत छोटा बनेगा, how are local companies benefited by collaborating with multinational companies, explain with example, जब multinational companies, आप हमारे आखी local companies, यानि कि जो इंडिया की, जिस भी जगे पर रह रह रहे हो, वहां की companies से collaborate करती है, यानि कि हाथ मिलाती है, तो उससे local companies को क्या फायदा होता है, तो basically यह जो फायदा होता है, तो फायदा ह अच्छी बन जाती है, साथ ही साथ में MNC अपने साथ में latest technology लेके आती है, ताकि वो production को enhance कर सके है, तो इन्वेस्मेंट के लिए पैसा मिलता है, दूसरा MNC अपने साथ में नई technology लेके जाती है, जैसे कि पैराख food का आप example दे सकते हो, हमने पढ़ा है, explain with example का यहाँ पर clear, how production in widely dispersed location is getting interlinked, बहुत दूर दूर पे जो production होता है, अलग-अलग countries में होता है, तो वो कैसे एक दूसरे से interlink हो रहा है, यह हमको बताना है, तो there are variety of ways in which MNCs are spreading their production and interacting with local producers in various ways across countries of the globe, number one, वो क्या करती है, local companies से partnership बनाती है, local companies को supplies के लिए use करती है, उनके साथ में compete करती है, या फिर उनको खरीदी लेती है कई बार, और साथी साथ में MNCs जो है, वो काफी जादा distant location की production unit पर अपना influence जमाके रखती है, तो जब इतना सारा कुछ अलग-अलग countries की companies की बीच में ह होते रहता है, तो फिर जाहिर सी बात है कि बहुत दूर-दूर की distant location पर प्र प्रोडक्शन हो रहा है, वो एक दूसरे से क्या हो रहा है, interlink हो रहा है, as a result production in these widely dispersed location is getting interlink, clear है, समझ में आया, next question की बात कर लेते है, in a matter of years, our market have been transformed, do you think so, if yes then explain why, कुछ सालों में ही हमने देखा है कि हमारा market पूरी तरीके से बदल चुका है, क्या आपको भी ऐसा लगता है, अगर ऐसा लगता है, तो बताना है कि ऐसा क्यों लगता है, है ना, तो जाहिर सी बात है, सबसे पहले तो लिख दो हा, है ना, बिल्कुल सही है, हमारा market जो है, वो कुछी सालों में काफी हद तक markets have definitely transformed in the matter of years, we can say this because of the following reason, है ना, इन reasons की कारण ऐसा कहा जाता है, हर season, हर season, हर season, हमारे हाँ पर नए models of automobiles देखने को मिलते हैं, वो जमाना गया जब हमारे सडकों पर ambassador of fiat जैसी एकादी गाडिया घूमा करती जी, है ना, gone are the days when ambassador and fiat were the only cars on Indian roads, ठीक है, साथ ही साथ में, Indian are buying products, Indians are buying products produced by nearly all top companies in the world from shirt to television to processed fruit juices, ETC, ठीक है, तो मतलब हम क्या कर रहे हैं, हमाया market बहुत change हो गया, अब हमारे पास में variety of things available है, जो की all over the world बनती है, पहले नहीं थी, पहले यही का समान पहनते थे, एकाज जो कुछ countries से आता था वही आता था, वो भी महंगा मिलता था, है न बाकि अब तो हम कहीं पर भी जो बन रहा है, जो produce हो रहा है, वो हमारे पास में available हो जाता है, wide ranging choice of goods isn't seen recently, you wouldn't have found this in Indian market even two decades back, इतनी wide variety of choices हमको मिल रहे है market में, आज से 20 साल पहले भी रेखते तो यह सब कुछ available नहीं था, है न, तो इन reasons के कारण हम कह सकते हैं, कि हमारा market काफी ह तक बदला है, समझ में आया, long answers पर आ जाते हैं, long answers क्या कह रहे हैं, देख लेते हैं, what are the harmful effects of MNCs to a host country, give three examples, host country मतलब ऐसी country जहां पर MNC आ रही है, जिसे इंडिया है, है न, अब दूसरी country है, कोई foreign country की company है, वहां से कोई सी company यहां पर आ रही है, अपना office setup करें, तो इंडि तो host country को क्या-क्या नुकसान होते हैं, है न, उस MNC की बदत से, यह हम को बताने है, तो क्या हो सकते है, small producers जो है, वो compete या, perish कर जाते हैं, ठीक है, जो बड़े-बड़े producers को तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर MNC आई तो वो अपनी बड़ी unit बना लेगी, फिर लोग उसी से खरीदना पसंद करेंगे, ठीक है, तो जो small, छोटे-मोटे जो producers होते हैं, वो compete नहीं कर पाते हैं, और फिर उनका जंदाज हो है, वो choppet हो जाता है, ठीक है, several of the units have shut down, rendering many workers, jobless, battery, tape, tire, dairy products, vegetable oil, or some of the industries that are badly affected due to stiff competition from the MNC, ठीक है, दूसरी चीज है कि employment काफी जादा अंसर् हो जाता है, है ना, maximize profit करने के लिए MNCs क्या करती है, जो ऐसी location को देखती है, जहां पर उनको कम cost पे labor मिल जाए, मतलब कम कीमत पे labor मिल जाए, अब जब कम कीमत पे labor मिलेगा, तो फिर वो क्या करेगी, वो उसको seasonal भी रखेगी, है ना, जब काम बढ़ा तब रख लिया, तो ऐसे में क्या होता है, employment काफी हद तक uncertain हो जाता है, they prefer to employ worker on temporary basis, so they do not have to pay the worker for the whole year, ठीक है, अब वो ऐसा किसलिए करती है, ताकि उनका profit जादा से जादा बना रहे, है ना, तो ये दो चीजे हैं या दो harmful effect हैं, जो कि host country को face करने पड़ते हैं, because of the MNCs, दो नहीं तीन हैं, एक गवर देख लेते हैं, condition of employment भी काफी हद तक खराब हो जाती है, workers को उनका share benefit नहीं दिया जाता, ठीक है, साथी साथ में protection भी नहीं दिया जाता, for example, Indian government export industry often deny their workers their fair share of benefits, है ना, मतलब क्या होता है, कि जैसे आपने MNCI है, ठीक है, तो आप उनके तरीके उनके हिसाप से रहेंगे ठीक है, आपको वो safety prefer नहीं करवाएंगे, या अपने हिसाप से काम करवाएंगे, है ना, अब आपको भी काम की सुरुत है, तो आपको करना पड़ेगा, क्योंकि दूसरी जाके काम नहीं है, लेकिन यहाँ पर condition of employment जो है, वो काफी हद तक खराब भी हो जाती है, clear, क्योंकि MNCs के आजाती है, जाता जाता profit बनाना, profit कब बनेगा, जो अपने employers के उपर, जो समानों के उपर कम से कम खर्चा करेगी, हैना सस्ते में इतना काम हो जाए, इतना सस्ता काम करवाएगी, तो benefit जो है वो employees को जो है वो कम मिलता है, clear, next question देख लेते हैं, how has globalization been advantages to both the producers as well as consumers in India, हमक explain करना है कि कैसे globalization, जो है उसकी मदद से producers और consumers को दोनों को फायदा हुआ है, ठीक तो पहले अगर producers की बात करें, तो बहुत सारी top companies के साथ में वो क्या कर पाए है, increased competition की मदद से benefit उनको मिलने लगा है, साथ ही साथ में उनके पास में नई technology आई है, नई production methods आई है, और production standards भी उन companies के बढ़ गए है, because of coming of MNCs, और collaboration के कारण, बहुत सारी MNCs के साथ में हाथ मिलाने के कारण, बहुत सारी companies अपने आप में भी काफी बड़ी हो चुकी है, ठीक, globalization ने IT सेक्टर को भी develop करने में काफी मदद किया है, क्योंकि जब globalization होता है, तो आपको अलग-अलग country से communicate कर तो वो किसकी मदद से होता है, information technology की मदद से, है ना तो वो भी काफी हद तक develop हो गया है, good quality products are being produced at lower prices, अब कम कीमत पर अच्छी quality के produce होने लगे है, तो यह तो producers को फायदा है, consumers को क्या फायदा हुआ, कि उनके पास में बहुत choices आ गई अब समान में, वो जो चाहे, जिस तरीक का चाहे, खरीच सकते है, सस्ती कीमत का, अच्छी quality का, अच्छी quality में कम कीमत का, अच्छी quality में अच्छी कीमत का, ठीक है, सारी, बहुत सारी choices उनको market में मिलने लगी है, और अब हम पहले से अच्छे standard of living में रह पा रहे हैं, as compared to earlier, तो अच्छे benefits हमको देखने को मिल रहे है for both producers and consumers, अच्छा, यहां पर advantages बोला है न, इसलिए हमने अच्छे बाते बताईए, अगर कुछ और चीज पूछते, यानि के harmful effects पूछते तो फिर हम वो बताते, clear है, तो दोनों चीजे हैं, for both producers and consumers, अगले question पर आ जाते हैं, अगला question हमारा क्या कह रहा है, it says, why is it important to make globalization more fair, how can it be done, है न, ऐसा क्यों जरूरी है कि globalization को थोड़ा सा अच्छा बना दिया जाए, यानि fair मतलब गोरा ने, अच्छा, मतलब process अच्छी कर दी जाए globalization की, ठीक है, और ऐसा क्यों किया जा सकता है, तो मैं पहले तो आपको समझाने के लिए बता देते हूं कि globalization को fair करने की क्यो डिवलपिंग नेशन है अभी है न, तो अभी ये क्या करें है ये developing nation है, तो इन्होंने क्या किया कि developing जब ये थी, तो ये क्या चाहती थी, कि दूसरी countries से हमारे यहाँ पर समान नहीं आए, क्योंकि हमारे producers prosper नहीं कर पाते हैं, अब ये countries क्या हो गई, ये दोनों countries क्या हो है डेवलप्ड पिन ना इस क contrat में क्या हुआ वर्ल्ट रेट औरगनाशेशन बना इन वर्ल्ट औरough बुश्य वे अच्छे हो गया और आप यह भी क्या चाहते हैं कि अपना समान दूसरी कंट्री में बेचे तो जाधा profit मिलेगा तब दूसरी कंट्री में कब अच्छे से बेच सकते हैं जब उन कंट्री पे इंपोर्ट ड्यूटी ना हो टैक्स ना हो है ना तो समान बेच पाएंगे नहीं तो इनको टैक्स पर करना पड़ेगा तो इन्होंने क्या बोला कि दूसरी कंट्री में जो समान बेचने का वाला सिस्टम है उसको क्या कर दो उसको रिलाक्स कर दो यानि कि सारी कंट्रीज को ऐसा बोल देते हैं अपन तो की ट्रेड वेरियर लगाए ना टैक्स इंपोर्ट लगाए ना तो अब इनको तो फायदा है क्योंकि यह तो डेवलाप हो गए लेकिन अभी यह वाली कंट्रीज तो अभी भी डेवलापिंग स्टेज पहना इनके प्रडूस तो अभी भी डेवलाप हुए नहीं है अब ऐसे में जब यह कंट्रीज इनके आपर समान बेचेंगी तो यहां के लोग इनका समान खरीदना प्रेफर करेंगे इनका थोड़े करेंगे तो यह तो हमेशा डेवलाप इससे अफेक्ट होंगे क्योंकि अभी सच्छा ही है ग्लोबलाइजेशन हो रहा है तो ऐसे में जो प्रडूसर्स है डेवलापिंग नेशन्स के वह मारे चाते हैं वह काम करना चाहते हैं लेकिन करनी पाते है ना तो इट वोड क्रिएट नियू अपर्चुनिटीटीज भी यह भी है और चाहते हैं ग्लोबलाइजेशन का जो बेनेफिट है वो सारे लोग सेर कर पाए ऐसा नहीं कि कुछ पौटिकुलर नेशन या कुछ पौटिकुलर एरिया ही शेर करें हैना सारे लोग सेर कर पाए यह हमको ध्यान रखना ज़रूरी है ऐसा कैसे किया जा सकता है can be done by government policies जो कि लोगों की interest को favor कर सके ऐसी government policies बने साथ ही साथ में labor laws को और प्रोपरली implement करने की ज़रत है क्योंकि globalization से सबसे ज़ादा तो hard hit है वो labors है सस्ता labor सस्ता labor सस्ता labor तो वो labor विचारा सस्ता ही हो गया है उसको पैसा ही नहीं मिलता है जित्ता हो काम करता है तो इस पर धियान रखनी की ज़रत है small producers को भी प्रोटेक्ट करनी की ज़रत है क्योंकि बड़ी-बड़ी companies अपने असाब से काम कर लेती है small producers बिचारे फजाते हैं कि investment और trade के उपर जो है जो भी barriers necessary है वो भी introduce करते रहना चाहिए समय समय पर पता चला सब free कर जाए जिसे चाइना की toys लाना free हो गए थे तो फिर वो ऐसे में जो यहां की producers थे toy producers वो मारे गए मतलब मारे गए मतलब वो उनका business expand नहीं हो पाया है ना साथ ही साथ में countries को negotiate करना चाहिए with the world trade organization की वो fairer rules बनाए और developed country उनको dominate ना करे अगर rules बने तो सब के हिसाब से बने है ना साथ ही साथ में लोगों का एक काफी important role है in the globalization for fairer globalization यह सारी चीजों की demand लोगों को करनी चाहिए अगर small producers परिशान हो रहे है तो उनको आवाज उठानी चैए laborers परिशान हो रहे है तो उनको आवाज उठानी चैए है है ना नही policies चैए तो आवाज उठानी चैए जब तक जंता अपनी स्थिती government को बताएगी नहीं तब तक पता नहीं चलेगा प्रेशर पुटने करें कि तब तक कुछ नहीं होगा है ना तो लोगों की जिम्मेदारी है कि वो आगे आए और अपनी दिक्कते बताएं अब आपको पूछा जा सकता है कि what are the factors that have enabled globalization ऐसे कौन से factors हैं जिनकी मदद से globalization हुआ है है ना तो factors में हमने क्या देखा दो factors एक तो technology देखी ती और एक liberalization देखा था बस इनी को explain कर दो इनी को explain करने technology के बारे हम बता दो कि IT आया है internet आया है तो इसकी वज़े से काफी हद तक हम दोसरे लोगों से कने कर पाए है नहीं तो अगर आपको globalization करना है आपको दूसरी country में अपना काम सेट अप करना है तो अगर technology नहीं होती या communication नहीं होता तो आपको वहां पर जाना पड़ता अलग अलग जगे पे इसलिए तो नहीं हुआ था पहले इतना globalization लेकिन अब जब से communication strong हुआ है internet आया है तो आप आसानी से फट से चुटकी भर बजाते हैं आप अलग जबकाते हैं दूसरी country के इंसान से बात कर सकते हो document share कर सकते हो ठीक है deals कर सकते हो है ना और साथी साथ में हाँ technology का काफी important role रहा है और क्या है हमारा liberalization जब से trade liberalized हुआ है यानि कि free हुआ है तो आप आसानी से question भी समाप्त I know कि मैंने थोड़ा सा जल्दी जल्दी में आपको पूरा करवाया है जल्दी जल्दी में ऐसे तो नहीं कराया है कि मतलब बिल्कुली rapidly करवाया हो पट यह है कि exam time पे जितना कम समय पे आप जादा चीज़े cover करोगे इतना अच्छा रहेगा बेफाल तुमें चीजों को खीचना घीसना is not relevant at all आपके पास में समय कम है और questions यह सारे questions हम बहुत बार कर चुके हैं हम समझ चुके हैं सब कुछ हमें समझ में आ गया है तो अब कोशिश हमको क्या करनी है practice की answer writing की so that you have to do on your part आपको question मिल गया है आपको answer भी मिल गया है to the point answer मिल गया है तो अब आपको क्या करना है answer writing करनी है ठीक है तो अब आप गौर अपनी practice की ऊपर करना ठीक है सब कुछ आपके लिए available है सब कुछ समझाया जा चुका है और आपको अगर कुछ नहीं भी समझा रहा है क जो भी जो भी आपको doubt है सब हम clear करेंगे उसके अंदर ठीक है तो आपको polls मिलेंगे on the community post तो आप उसके थूरू भी बता सकते हो कि आपको किस topic में doubt आ रहा है है ना हम अच्छे से discuss करेंगे उनको वीडियो इसी तरीके से आपको available होते रहेंगे वो भी free of cost सारे chapters के most important question आप practice करते रहना अच्छा लगा तो like करना share करना अपने दोस्तों के साथ में और channel को subscribe करना मिलते हैं अगले वीडियो में